हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 6 और 7 गणित विषय की workbook 2023-24 के कार्यपत्रक 68 को हल करना सीखेंगे। बच्चों, कार्यपत्रक 68 में हम संख्याओं के गुणनखंड की समझ बना पाएंगे। बच्चों, गुणनखंड का मतलब क्या होता है? जैसे बच्चों मैंने कहा 10, 10 के बच्चों गुणनखंड कौन कौन से हैं? तो बच्चों 10 में किसका भाग पूरा पूरा जाता है? तो बच्चों 1 का जाता है, 2 का जाता है, फिर बच्चों किसका जाता है? 5 का और 10 का। तो ये सब क्या है बच्चों? ये सब 10 के गुणनखंड है। क्या है बच्चों? ये सब 10 के गुणनखंड है, क्योंकि इनका भाग 10 के अंदर पूरा पूरा जाता है। तो गुणनखंड का मतलब है कि उस संख्या में किन किन संख्याओं का भाग पूरा पूरा जाता है वो उसके बच्चों गुणनखंड कहलाते हैं। देखो बच्चों, पहला प्रश्न, संख्याओं 16 और 24 का सबसे बड़ा समान गुणनखंड लिखिए। तो सबसे पहले हम किसके गुणनखंड लिखेंगे? 16 के। बच्चों 16 में किसका भाग जाता है? 1 का जाता है बच्चों, 2 का जाता है, 4 का जाता है, इसके बाद बच्चों 8 का जाता है और 16 का जाता है। अब बच्चों बात करें 24 की, तो बच्चों 24 में 1 का जाता है, फिर बच्चों 2 का जाता है, फिर बच्चों 3 का, फिर 4 का, फिर 6 का, फिर 8 का, फिर 12 का और फिर बच्चों 24 का। अब बोला है समान गुणनखंड, इन दोनों के अंदर एक समान संख्या कौन सी है? तो बच्चों इन दोनों के अंदर आप ध्यान से देखोगे तो एक समान कौन सी है बच्चों? 1 है दोनों में, बच्चों 2 है दोनों में, फिर 4 है दोनों में और फिर बच्चों 8 है। ठीक है, देखो एक इसमें भी है, इसमें भी है बच्चों, 2 इसमें भी है, 2 इसमें भी है, 4 इसमें है, 4 इसमें भी है, 8 इसमें है, 8 इसमें भी है। तो बच्चों सबसे बड़ा समान गुणनखंड कौन सा हो गया? तो बच्चों सबसे बड़ा समान गुणनखंड हो गया 8, जो दोनों के अंदर है। 16 का गुणनखंड भी है और 24 का गुणनखंड भी है। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका 8, यानी 8 वह बड़ी से बड़ी संख्या है जिसका भाग 16 और 24 दोनों के अंदर जाता है। आगे बच्चों प्रश्न संख्या 2, निम्नलिखित संख्याओं के समान गुणनखंड लिखिए। बच्चों 6 और 15 के, तो बच्चों 6 और 15 के समान गुणनखंड, देखो इधर मैं 6 के लिख रहा हूं, 6 के क्या होते हैं? 1, 2, 3 और 6। बच्चों 15 के क्या होंगे? 1, 3, 5 और 15। तो दोनों के अंदर समान गुणनखंड कौन कौन से हैं? 1 और 3। तो इसका जवाब होगा बच्चों 1 और 3। क्या होगा बच्चों? 1 और 3। दूसरा 12 और 34, बच्चों मैं इधर लिख रहा हूं, 12 के गुणनखंड क्या होते हैं? 1, 2, 3, 4, 6 और 12। 34 के क्या होते हैं बच्चों? 34 का 1, 2, फिर बच्चों आपका चौंतीस में और किसका भाग जाता है बच्चों? सत्रह का, और उसके बाद बच्चों किसका भाग जाता है? चौंतीस का। अब दोनों के अंदर समान गुणनखंड कौन से है बच्चों? तो हम कहेंगे बच्चों एक और दो। कौन है बच्चों? एक और दो। तीसरा है पंद्रह और छत्तीस। देखो बच्चों, पंद्रह के टुकड़े मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं, छत्तीस के इधर लिख लेता हूं नीचे। छत्तीस का क्या होगा? एक, फिर बच्चों दो, फिर तीन, फिर चार, फिर छह, फिर नौ, फिर बारह, फिर अठारह और फिर छत्तीस। तो देखो पंद्रह और छत्तीस में, पंद्रह और छत्तीस में बच्चों समान क्या है? एक और तीन। क्या बच्चों समान है? एक और तीन। ठीक है। अगला बच्चों पैंतालीस और पिचासी। तो बच्चों पैंतालीस और पिचासी में समान कौन होंगे? एक और पांच। कौन होंगे बच्चों? एक और पांच। ठीक है। आगे बच्चों तीसरा प्रश्न, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो जिसका 36 और 45 में पूरा पूरा भाग जाता है। तो बच्चों हमें बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करनी है, यानी हमें उसके गुणनखंड लिखने हैं। सबसे पहले बात करते हैं 36 की। तो 36 के गुणनखंड क्या है बच्चों? देखो यहाँ पर भी मैंने लिख रखे हैं, एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, ये देखो लिखे हुए इधर छह, फिर बच्चों आपका नौ, फिर बारह, फिर अठारह और फिर बच्चों छत्तीस। बच्चों पैंतालीस के एक, फिर बच्चों तीन, फिर बच्चों पांच, फिर नौ, ठीक है, नौ के बाद बच्चों पंद्रह और पंद्रह के बाद पैंतालीस। अब समान गुणनखंड जो दोनों में है वो बच्चों कौन कौन सी संख्या है? वो है बच्चों आपका एक, फिर बच्चों आपका तीन और फिर बच्चों नौ। तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी हो जाएगी समान? वो है बच्चों नौ। ठीक है। तो बच्चों सबसे बड़ा गुणनखंड या बड़ी से बड़ी संख्या जिसका 36 और 45 में भाग पूरा पूरा जाता है वो संख्या कौन सी है बच्चों? वो संख्या आपकी नौ है। आगे चौथा प्रश्न, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो जिसका 20, 60 और 80 में पूरा पूरा भाग जाता है। तो बच्चों सबसे पहले हम 20 के गुणनखंड लिख देंगे। 20 के गुणनखंड क्या होंगे? एक, दो, चार, पांच, दस और 20। ये हो गए 20 के गुणनखंड, है ना। फिर बच्चों 60 के, देखो बच्चों एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, उसके बाद बच्चों 60 में किसका भाग जाएगा? छह के बाद दस, दस के बाद बारह, बारह के बाद पंद्रह, पंद्रह के बाद बच्चों बीस, बीस के बाद तीस, तीस के बाद साठ। फिर बच्चों किसका? अस्सी का। तो अस्सी के गुणनखंड क्या होंगे? एक, दो, फिर बच्चों चार, फिर पांच, फिर बच्चों पांच के बाद हो जाएगा आपका आठ, आठ के बाद बच्चों दस, दस के बाद आपका हो जाएगा सोलह, फिर बीस, फिर चालीस और फिर बच्चों अस्सी। ठीक है, अब हमें बड़ी से बड़ी संख्या निकालनी है। बच्चों हम कहेंगे बड़ी से बड़ी संख्या देखो बीस इसमें भी है, बीस इसमें भी है और बीस इसमें भी है। ठीक है, तो हम कहेंगे बीस वह बड़ी से बड़ी संख्या है, वह बड़ी से बड़ी संख्या है जिसका भाग बीस, साठ और अस्सी में पूरा पूरा जाता है, जिसका भाग बीस, चालीस और अस्सी में, बीस, चालीस और अस्सी में पूरा पूरा जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका प्रश्न संख्या चार। तो बच्चों इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक 68 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।